वजह से गायब है। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाह। जी, आज नाइन वन नाइन्टी सेवन से टू ज़ीरो थ्री तक डिस्कशन और टेस्ट है। अच्छा जी, चले चले, पारा बंद होगा, बंद पारे से जवाब देंगे आप मुझे। हम्म, अच्छा जी, हज के महीने में पाबंदी कब शुरू होती है? हज की, हज की जो पाबंदियां हैं
आठ ज़ुल-हज को।
आठ ज़ुल हज को आपने डेट बताई, अच्छा किया। मैं डेट के एतबार से नहीं पूछ रही, मैं रुकन के, वैसे आपका जवाब सही है डेट के एतबार से, लेकिन मैं डेट के एतबार से नहीं पूछ रही, मैं पूछ रही हूँ कि किस अमल के बाद हम पाबंदी में आते हैं, हम हाजी कंसिडर होते हैं। एहराम बांधने के बाद। शाबाश। जब हमने एहराम बांध लिया तो फिर क्या हो गया, हम पाबंदी में आ गए। किस चीज की पाबंदी में जी?
अच्छा।
एहराम की। इसको एहराम की पाबंदी कहते हैं। जिसने एहराम बांध लिया बेसिकली वो हाजी हो गया। ठीक है। अच्छा, अब मुझे ये बताएं, जो एहराम बांध ले उस पर हज फर्ज हो जाता है कि नहीं होता? फर्ज हो जाता है। गुड हो गया। अब जिसने एहराम बांध लिया, हज उस पर फर्ज हो गया, उस बंदे को किन किन चीजों से परहेज करना है? गुनाहों से। गुनाहों से तो ऐसे भी करना होता है, लेकिन हाँ चले गुनाहों से।
हर बुरी बात से।
हम्म,
झगड़ा करने से।
झगड़ा।
तरतीब में बताए, वो बोले जिसे तीनों चारों पांचों जितने भी हुक्म है वो आते हैं।
शहवत वाली।
कुरान ने जब एक सर्टन आंसर हो ना तो फिर वो आंसर होना चाहिए। वो तो डेफिनेट बात है, हज पर जा रहे हैं तो अच्छे काम करो, गुनाह ना करो, नेक करो काम, नहीं, वो आंसर दें जो कुरान का आंसर है। हाँ बताएं।
जी फौजी आप बताएं।
फला रफसा ना वो मतलब कि जिनसी गुफ्तगू करे, वला जिदाला ना वो झगड़ा करे, वला फसूका ना वो वो नाफरमानी करे।
हम्म।
और तीन थे।
तीन थे। बस इसमें यह है कि जब आपने आयत पढ़ी तो फिर फला रफसा वला फुसूका वला जिदाला फिल हज, बाकी जवाब सही है, तरतीब थोड़ी आपकी हिल गई थी, बाकी सही है। अच्छा, ओके। हज के मुतल्लिक अल्लाह ने ज़ादे राह का हुक्म दिया, क्यों? इफ़त आप बताएंगी?
जी मैम, अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू।
वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। जी
जी मैम, अ, अल्लाह पाक ने ज़ादे राह का इसलिए हुक्म दिया कि ताकि अ, एक तो ये कि हज फ़र्ज़ ही उसी वक्त होता है जबकि बंदा साहिब निसाब हो और उसके पास इतना अ, माल हो कि वो अ, हज पे जा सके, हज के अखराजात बर्दाश्त कर सके। और दूसरा ये कि वहाँ जाके मांगना ना पड़े। और अल्लाह पाक ने फरमाया कि बेहतरीन ज़ादे राह जो है वो तकवा है, और मेन चीज़ ये है कि तक, तकवा इंसान इख्तियार करे और बाकी दुनियावी ज़ादे राह भी साथ लेके जाएं ताकि वहाँ जाके सवाल करना ना पड़े।
हम्म, अच्छी बात। हम्म, इसका कोई बैकग्राउंड भी है हिस्टोरिकल?
जी अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि वबरकातुहू।
वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। कैसी हैं उम्मे हमजा?
जी मैंने इसका जी अल्हम्दुलिल्लाह मैं ठीक हूँ। मैंने इसका पढ़ा था बैकग्राउंड ये कि अ, जब पिछले दौर में ज़माने में जब लोग हज के लिए जाते थे तो वहाँ फिर जाके मांगना शुरू कर देते थे लोगों से। तो इस पर अल्लाह ताला ने ये कहा कि अपनी ज़ादे राह अपने साथ लेके जाया करें ताकि फिर उनको वहाँ जाके लोगों से मांगना ना पड़े।
हम्म। हम्म।
जी मैम, यमन के लोग यमन के लोग जो आते थे वो फिर अ, रास्ते में से भी मांगते आते थे और खाते भी आते थे लोगों से, और और वहां आके भी यही वो करते थे कि अ, खाना पीना भी दूसरों से मांगते थे और अपनी बाकी ज़रूरियात के लिए भी मांगते थे।
जी।
तो इसलिए अल्लाह पाक ने फरमाया
क्या मिस हो रहा है?
मन्नत,
मन्नत।
क्योंकि
बारक अल्लाह फीक। सब लोग मांग के नहीं हज करते थे, मन्नत मानते थे। जिस तरह आपके यहाँ लोग मन्नत मानते हैं कि मैं रोजा रखूंगी और अफ्तारी मांग के करूंगी, तो मन्नत मानते थे जो लोग कि जी हम मांग कर जो है खाएं पिएंगे, तो वो फिर रास्ते में मांगते आते थे।
अच्छा, मन्नत। जी।
होते वो साहिब हैसियत थे, अमीर लोग होते थे, मगर वो ये मन्नत मानते थे कि बावजूद इसके कि हम साहिब हैसियत हैं, हम अल्लाह के फ़कीर बनकर जाएंगे।
तो वो फिर रास्ते में मांगते आते तो अल्लाह सुबहाना तआला ने मना कर दिया कि अपना खाना पीना खुद लेकर आओ, कोई ज़रूरत नहीं मांगने की।
जी।
हाँ वैसे कोई हादसा हो जाए, किसी के पैसे गुम हो गए, किसी के साथ और कोई मिसहैप हो गया, तो वो तो फिर ज़िंदगी के हालात हैं।
जी।
लेकिन ये इस तरह की मन्नतें जो है ये इंतहाई नापसंदीदा हैं। बदकिस्मती से आज हमारे यहाँ भी मानी जाती है, हम इमाम हुसैन के फ़कीर हैं वगैरह। तो ये असल जो पॉइंट आप मिस कर रहे हैं, इफ़्फ़त, ऐसा नहीं सिर्फ यमन के लोग नहीं, ये ऑल थ्रू द अरब ट्रेडिशन थी कि किसी की कोई हाजत होती थी तो मन्नत मांग लेता था कि अगर मेरा ये काम हो गया तो मैं मांग कर हज करूंगा।
जी। जी मैम। जी।
तो पैसे वाले होते थे ना, तो किसी से वैसे अरब सवाल नहीं करते थे जल्दी, अरब गैरतमंद लोग थे।
जी।
आज भी आपको अरबों में फ़कीर मांगने वाले भिखारी कम मिलेंगे, तो वो बहुत बड़ी बात होती थी उनके लिए।
जी।
तो वो फिर ये मन्नत मानते थे कि जी हम तो ऐसे मांग कर हज करेंगे, तो वो इन मन्नतों को फिर पूरा करते थे।
जी। जी मैम।
अच्छा जी,
जज़ाकल्लाह खैर, इस चीज़ का पता नहीं था मुझे, मेरे इल्म में अब इजाफा हो गया अल्हम्दुलिल्लाह।
अल्हम्दुलिल्लाह।
जज़ाकल्लाह खैर।
व ईयाक व ईयाक। अच्छा जी, अल्लाह ने फरमाया लैसा अलैकुम जुनाहुन अन तब्तगू फदलन मिन रब्बिकुम, तुम पर गुनाह नहीं इस बात में कि अपने रब का फजल तलाश करो। इस पॉइंट को कौन एक्सप्लेन करेगा? नबीला जी, फौजी आप बताएं।
इसका मतलब ये है कि जब आप हज कर चुके हो, हज के अरकान पूरे कर चुके हो, तो आपके पास जो तीन दिन बचते हैं उसमें आप अल्लाह ताला का फजल यानी कि आप अपने इसको अपने रिस्क के तौर पे भी इस्तेमाल कर सकते हो, आप कम कुछ कमा यानी कि कारोबार भी कर सकते हैं, खरीदो फरोख्त भी कर सकते हैं।
कारोबार भी कर सकते हो।
और क्योंकि वहाँ पे मेला भी लगाया जाता था जिसका नाम था उज़्ज़ा, तो उज़्ज़ा उकाज, तो उसमें भी लोग खरीदो फरोख्त करते, बहुत बड़ा मेला होता है, तो वो कारोबार सारा यहाँ पे करते थे।
उकाज। हम्म, असल पॉइंट बिल्कुल यही है कि हज के अरकान अदा करने के बाद जो आपका पहले और बाद का स्टे है उसके दौरान में कारोबारी एक्टिविटीज हराम नहीं है, की जा सकती है। बस ये नहीं कि सारा टाइम कारोबार भी लगे रहे, ठीक है, तो कारोबार मना नहीं है। हमारे यहाँ मायूब समझा जाता है अगर कोई हज पर जा रहा है साथ वो कोई अपनी कोई कारोबारी मकसद लेकर चला गया है तो उसे बुरा समझा जाता है, मगर अल्लाह ने इसे अलाउ किया है, इसमें बुरा नहीं। बस ये नहीं कि कारोबार के चक्कर में हज का कोई रुकन मिस करते। जी
एक सवाल, लेकिन टीचर जी देखें, जब पहले ज़माने में लोग हज करते थे वो तो साल या छः महीने का स्टे होता था वहाँ पे, कि उनको पता था कि हमने यहाँ पे इतना हमारे टाइम लग जाना। आजकल तो वो जहाज की वजह से ये थोड़ा सा टाइम लगता है, तो इस वजह से भी तो उनको इजाजत दी गई थी ना कि आप कारोबार करें।
नहीं, ज़रूरी नहीं है, तो ख़ास मिना के बारे में था, क्योंकि जो तिजारती लेन देन होता था ज़्यादा वो तो मिना के तीन दिनों में होता था। मिना में जो मेला लगता था उकाज, वो ग्यारह से शुरू होता था और फिर चौदह पंद्रह तक चलता था।
हम्म।
तो सबसे बड़ा इनका तिजारती मौका वही होता था। जिस तरह आपका लगता है ना एक्सपो की वो लगती है नुमाइश, तो वो सबसे बड़ी सनती नुमाइश होती है।
हम्म हम्म
तो उसी तरह उनका वो सबसे बड़ा तिजारती मेला होता था। लेकिन बात यह है कि जो कारोबारी रिजीम है वो भी तो चेंज हो गई है ना। पहले सामान भी ऊँटों पर जाना होता था वगैरह, अब आप बाई एयर भेज देते हैं, बाई शिप भेज देते हैं, तो बहुत सारी सहूलतें हैं।
हम्म हम्म।
तो लेट सपोज किसी ने कोई डील ही करनी है, खाली पेपर्स वगैरह साइन करने हैं, सैंपल दिखाना है, माल पास कराना है, बाद में माल जाएगा, तो वो इस तरह के काम कर सकते हैं, कोई हर्ज नहीं। बहरहाल सिंपल बात यह है कि हज के अरकान मुतासर ना हो। उसके बाद हज के जो आठ नौ दस का दिन तो मुसलसल हज में गुजर जाएगा, तो उसके बाद ग्यारह से ऑनवर्ड और आठ से पहले अगर कोई थोड़ा टाइम अपने कारोबार को दे रहा है तो उसमें अल्लाह को कोई एतराज़ नहीं। बस ये याद रखना है कि वहाँ कारोबार के लिए नहीं, हज के लिए आए हैं, तो हरम को भी टाइम देना है और इबादत को भी टाइम देना है। अच्छा जी, अच्छा अगर आप मिना में हैं और कोई काम कर रहे हैं तो वो काम मिना की हुदूद में होगा। ग्यारह बारह तेरह जो हैं, आप मिना छोड़कर नहीं चले जा सकते। मिना में बैठकर आप कोई डीलिंग कर रहे हैं तो कर लें। अगर मिना छोड़कर जाना है, जैसे किसी सरकारी दफ्तर में कोई काम है, कुछ है, फिर आप मिना के टाइम के ख़त्म होने का, अयाम तशरीक के ख़त्म होने का इंतज़ार करेंगे। ठीक हो गया? क्योंकि जब आप मिना में होते हैं तो आप मिना से निकल नहीं सकते। असल उसूल क्या है मिना का, मिना से कब निकलना चाहिए और रियायत क्या है मिना की? अयाम तशरीक किसे कहते हैं, ये कितने होते हैं, इनका उसूल क्या है और उनकी रियायत क्या है?
या मैं ग्यारह बारह तेरह जो है।
पहले हाथ रेज किया करें, जवाब ना दिया करें खुद से। एक ही हाथ नजर आ रहा है। चलिए इफ़्फ़त आप ही बताइए।
जी मैम, अय्याम तशरीक ग्यारह बारह तेरह है और इसमें रियायत यह है कि आप मीना के ये तीन दिन होते हैं, तो इसमें अगर आप बारह को भी वापस मीना से चले जाएं तो तो भी गुनाह नहीं है, लेकिन असूल है कि तेरह तक रुकें, रियायत जो है वो बारह तक की है कि आप रियायत तो जी मैम।
हम्म। हम्म किस वक्त जा सकते हैं? कोई टाइम बाउंड भी है? डे बाउंडिंग के अलावा टाइम बाउंड भी हैं हम?
जी असर असर जी असर असर की नमाज के बाद आप बारह तारीख को भी असर की जी असर जी
असर के बाद जा सकते हैं, नॉट बिफोर असर। अगर बिफोर असर चले गए तो भी गुनाह होगा, दम देना पड़ेगा,
जी जी मैम।
क्योंकि कयाम मिना जो है वो हज का हिस्सा है।
जी।
अच्छा, इन्हें अयाम तशरीक क्यों कहते हैं इफ़्फ़त?
नो मैम,
कोई मसला नहीं। जी आयशा आप बताएं।
क्लियर।
आयशा ने भी हैंड डाउन कर लिया। <laughs> मैंने पहले बताया था, अभी नहीं बताया, अभी दो
जी। मैं वाले के अलावा जी।
अभी दो दिन के लेक्चर में नहीं बताया, मैंने पहले आपसे जिक्र किया था। आ, कुछ दिन पहले रोज़ों की अहमियत पर बात हो रही थी और हज की महीने के रोज़ों की फजीलत पर, तो तब मैंने आपसे जिक्र किया था, पर आप लोग भूल गए। तशरीक का लफ्ज़ रूट बताएगा कोई? चले, तशरीक रूट क्या हो सकती है? तशरीक, शीन, शीन रा काफ, कौन सा काफ, कैंची वाला के डंडे वाला? तशरीक
कैंची वाला।
कैंची वाला। शीन रा काफ, काफ ना कहा करें उसे, कौफ। शरक, शरिका यशरकु, क्या मतलब है इसका? उभरना, निकलना। मशरिक निकलने की जगह, बुलंदी की जगह। शरिका यशरकू का मतलब होता है बुलंद होना, उठना, ऊपर आना। मशरिक का यही मतलब है जहां से सूरज उठता है, बुलंद होता है, निकलता है। तो तशरीक जिनमें बुलंदी होती है, किसकी? आवाज की। अयाम तशरीक में तकबीरें बुलंद की जाती हैं। आप तलबी पढ़ रहे होते हैं ना, जिसे हम तलबिया कहते हैं, तलबिया पढ़ रहे लब्बैक अल्लाहुम्मा लब्बैक। जैसे ही ईद का दिन होता है, दसवां दिन होता है, क्या शुरू कर देते हैं? तकबीर। नमाज ईद के लिए निकलते हैं तो तकबीरें कहते हुए निकलते हैं और वापस आते हैं और तकबीरें कहते हुए। तो फिर इन चारों दिनों में तकबीरें पढ़ते हैं और थोड़ी बुलंद पढ़ते हैं ताकि दूसरों को भी याद आए, वो भी पढ़े। तो चलते फिरते तकबीरें, इसीलिए इन्हें अयाम तशरीक कहा जाता है। ठीक है, अयाम तशरीक कितने हैं? बेसिकली चार हैं, दस, ग्यारह, बारह, तेरह। दसवां दिन ईद का है, ग्यारह, बारह, तेरह उसके साथ है। इन चारों दिन में कुर्बानी हो सकती है, इन चारों दिन में तवाफ़ ज़ियारा हो सकता है, इन चारों दिन में तकबीरें बुलंद की जाती है। कुर्बानी का वक्त तेरह तारीख की असर के वक्त ख़त्म होता है। हम ये मानते हैं, हमारी अक्सरियत ये मानती है, समझती है, ये कोई उलमा का इख्तिलाफ नहीं है, आवाम की ला इल्मी है कि बारह की असर के वक्त ख़त्म हो जाता है वक्त। नहीं, तेरह की असर के वक्त ख़त्म होता है वक्त। कुर्बानी का भी, क़याम मीना का भी, तवाफ़ ज़ियारा का भी। ये ती चारों दिन जो है ये अय्याम तशरीक है। ठीक है, समझ आ गई? चलिए अल्हम्दुलिल्लाह।
जी मैम।
अच्छा, अब मुझे बताएं कि हज का आगाज वो बता दिया शीज़ा ने कि आठ तारीख को होता है, ज़ुल्हज की आठ तारीख को होता है। हज के महीने कौन से हैं? एक है, दो है या ज्यादा है? और जो हैं वो कौन से हैं? अलीजा आप भी हिस्सा डालें। नबीला जी, तीन महीने हैं, बहुत अच्छे,
ज़ुल्क़अद, ज़ुल्हज, मुहर्रम।
बहुत अच्छा। जुलकद नहीं, जी कादा, जी कादा, हम्म, जी कादा। काद किसको कहते हैं? बैठ जाने को। ये जो आप बैठते हैं ना नमाज में, अत्तहियात में, उसको कादा कहते हैं। जी कादा वो महीना जिसमें बैठ जाना चाहिए। क्या मतलब है? जंगे शंगे छोड़ दे, अमन से बैठ जाओ, सुकून कायम करो। जी कादा बहुत ज्यादा बैठ जाने वाला महीना, यानी वो महीना जिसमें डाके छोड़ दो। अरबों में उस वक्त चलते थे ना, कई कबीलों का पेशा था, फख्र करते थे, हम जैसा तो डाकू कोई नहीं दुनिया में, जहालत थी ना। तो बैठ जाने का महीना। उसके अलावा एक और अहम बात यह है इसमें, एक और यानी अहम पहलू ये था कि बाहर की एक्टिविटीज छोड़ देते थे ना, यानी कि जैसे कोई कारोबार पे जाना कुछ, तो वो अपने प्लान इस तरह करते थे आ, मक्का के लोग कि हरम में पहुंच जाएं ये ज़ीकादा से पहले, ताकि हज की एक्टिविटीज में शरीक हो सके। ये कहीं भी जाना अगर होता तो उसे पोस्टपोन कर देते, और कहीं गए होते तो पहले लौट आते, यानी घरों में पहुंचकर बैठ जाने का महीना मानते, क्योंकि हज की एक्टिविटीज शुरू होनी होती थी ना। तो जाहिर है हकीकतन अगर नेक नियति से किया जाए तो हज की खिदमत, हाजियों की खिदमत, इंतजामात बहुत बड़ा आजाज़ है। तो ये लोग भी इसे आज़ाज़ ही मानते थे, चाहे नेक नियति से चाहे दिखावे से, वो अलग अलग है हर बंदे पर, लेकिन बहरहाल ये लोग सारी आउटर एक्टिविटीज बंद करके हज की तैयारी में लग जाते थे। तो ज़ी क़ादा का लफ्जी मतलब है बहुत ज्यादा बैठ जाने वाला। ज़ी कहते हैं डबल को, दुगना, और क़ादा बैठ जाना, बहुत ही बिठाने वाला महीना, वो महीना जिसमें बिल्कुल ही बैठ जाओ। तो मतलब ये कि हज के लिए वक्फ हो जाओ, invest your time and your skills and your money for Hajj. और दूसरा, जैसा कि मैंने आपको कहा कि ये इसमें सब कुछ तर्क कर देते थे, अभी भी होता है ना, हज से महीना भर पहले उम्रें खत्म कर देते हैं सब कुछ, सब हज की तैयारियों में लग जाते हैं। तो उसी तरह तब भी होता था।
ज़िकादा, ज़ुल्हज्जा, मुहर्रम, हज का मुअज़्ज़िज़ महीना और मुहर्रम, ये दोनों महीने ज़िकादा और ज़ुल्हज्जा हज के महीने कैसे हुए? हज तो ज़ुल्हज्जा में हो जाता है, कैसे हुए? रोशनी डालें। नबीला, आपका माइक नहीं चल रहा, कहाँ है? अलीजा भी हैं कि नहीं है? <laughs> जी फत, आप बताइए।
जी मैम। मैम ज़ी क़ादा में तो हज की तैयारियां होती हैं और अ, और ज़िल हज्जा जो है वो, वो हज के अरकान अ, सारे उसमें अदा होते हैं और अ, अ, मुहर्रम जो है उसमें जैसे हम कह लेंगे वाइंड अप करना होता है,
बिल्कुल बिल्कुल, ज़ुल्हज के महीने में तो हज होता है ना, ज़िकादा और मुहर्रम में हज के काफिले आते हैं और जाते हैं।
कुछ ऐसा। जी। जी।
तो अगर हाजी आएंगे नहीं और जा नहीं सकेंगे तो हज कैसे होगा?
आते और जाते हैं।
उनको सेफ्टी चाहिए ना कि वो आ भी सके और जा भी सके।
जी। जी।
तो हज के इनेकाद के लिए आना और जाना पहली शर्त है।
जी।
तो इसीलिए फिर ज़िकादा और मुहर्रम को भी हज के महीने करार दिया गया।
जी।
लिहाजा हज का महीना नहीं कहा गया, कहा गया अशहरुल हज मालूमात, हज के महीने तुम्हें पता है सारे। तो हज के महीने हैं ज़िकादा, ज़ुल्हज्जा और मुहर्रम, ये तीनों महीने हज के हैं, क्योंकि इन तीनों का ताल्लुक हज से है और हज की वजह से इन तीनों को हुर्मत मिली। ठीक हो गया, ओके। अच्छा जी, जब आठ ज़ुल्हज को हज शुरू होता है तो माशाअल्लाह सब जो है तैयार होते, क्या करते हैं, कहाँ जाना होता है? आठ ज़ुल्हज को कहाँ का रुख करना होता है? ये पहला रुकन है। क्या है ये रुकन? जी जी शिजा।
एहराम बांधते हैं मक्का में मक्का में जाके सही करनी होती है आपको
कुदूम।
कुदूम।
मक्का में तो आप होते हैं, हरम में जाते हैं। हाँ, तवाफ एहराम बांधा, हरम में आए, तवाफ कुदूम किया और फिर क्या किया? कहाँ जाना है? हरम में तो नहीं ना बैठ रहना, जाना कहाँ है? हज के लिए निकल पड़ना है ना, किधर जाना है, कहाँ पहुंचना है, मंजिल क्या है? मीना। शाबाश, मीना, मीना। तो आठ जुल्हज को फजर के फौरन बाद एहराम बांधकर तैयार होकर अपनी रिहाइश गाह से हम पहुंचते हैं हरम। मक्का नहीं कहना क्योंकि ज्यादातर लोग मक्का में होते हैं। हरम, हरम में पहुंचकर तवाफ कुदूम यानी इब्तिदाई तवाफ करते हैं और फिर वहां से चले जाते हैं मीना। जरूरी है आठवें दिन मीना पहुंचना, जरूरी है, ठीक है। अगर किसी से छूट गया तो हज होगा कि नहीं होगा? हो जाएगा, हो जाएगा, दम देना पड़ेगा, दम देना यानी कि उसका जुर्माना देना पड़ेगा, कुर्बानी करें, एक एक्स्ट्रा कुर्बानी करनी पड़ेगी।
हो जाएगा। जी।
चलिए यहां पर मुझे ये बताएं वो कौन कौन से रुकन हैं जो अगर मिस हो जाएं तो हज नहीं होगा। संभल ले दिल के शायद फिर कोई मुश्किल मकाम आया। मैंने आपको लाइन में तो नहीं बताया लेकिन साथ साथ बताया है,
एक बताओ तो आप फिर ज़ियारा
बताएं। गुड, तवाफ ज़ियारा अगर छूट जाए तो हज नहीं होता। गुड। और बारक अल्लाह फीक, फर्क पड़ा ना, पड़ जाएगा जी। वकूफ अरफा, अरफात के कयाम के बगैर हज नहीं होता, और वकूफ मुज़दलिफा के बगैर भी हज नहीं होता। इन तीन में से अगर कुछ छूट गया तो हज नहीं होगा। बाकी रुकनों में से अगर कोई रुकन छूट गया तो आप दम दे सकते, यानी कि फर्ज करें एक दिन की रमी रह गई, भूल गए, कुछ ऐसा हो गया, या सही भूल गए, फर्ज करें, वैसे कोई भूलता तो नहीं है लेकिन एक बात है, या आपने कहा कि अच्छा आज हिम्मत नहीं कल कर लूंगा, सही तवाफ तो बगैर हो सकती है, अकेले हो सकती है सही, कि जरूरी है पहले तवाफ हो फिर सही हो। चलें बताएं
पहले तवाफ हो फिर सही हो।
क्यों, कहीं पे लिखा है सही एक अलहदा ही इबादत है, लिहाजा हम अपने आप को बहुत तंग रखते हैं क्योंकि हमें इल्म नहीं है, तो हम कहते हैं आज तवाफ ज़ियारा के साथ ही सही करनी है, थके हुए हैं, टूट रहे हैं, मगर कर रहे हैं। एक तो आप तवाफ कुदूम के साथ भी कर सकते हैं। दूसरी बात यह है कि आपके पास दस, ग्यारह, बारह, तेरह, चार दिन है, अगर आप थक गए हैं, अगर आपसे नहीं हो रहा, इट्स ओके, अगले दिन आके सही कर लें, लेकिन मीना वापस पहुंचना है। आप मक्का में स्टे नहीं कर सकते, ठीक है? तो अगर हिम्मत नहीं है, अगर बहुत थक गए, अव्वल तो अपनी हिम्मत देख कर आए। ज़रूरी नहीं है कि दस के दिन ही आप जो है वो तवाफ़ ज़ियारा करेंगे, क्योंकि दस का दिन मोस्ट हेक्टिक डे होता है हज का। आपने नौवां दिन भी बहुत मुश्किल गुजारा होता है, अराफा का दिन इंसान की हिम्मत निचोड़ के रख देता है। अराफा का दिन बहुत मुश्किल है और सच्ची बात यह है कि अराफा का दिन वाकई योम हशर को याद कराता है, सचमुच हशर का दिन याद आता है अगर उस पर यकीन हो तो। तो इंसान की सारी हिम्मत उचड़ जाती है। फिर मुज़दलिफ़ा की रात ज़ाहिरी बात है कोई बहुत कंफर्टेबल हम वहाँ पर नहीं हो पाते, आ, खुले में सोए हुए होते हैं, लेटे हुए होते हैं। फिर ज़ाहिर है ये भी होता है कि कुछ इबादत भी कर लें, होना भी चाहिए। तो उसके बाद फिर सुबह सुबह फिर अब देखें ना, जो तो चलने के आदी हैं वो तो और बात है, आजकल तो सारी गाड़ियों के आदी हैं, तो फिर कितना चलना पड़ता है। आ, नौ वाल, वाले दिन जो है सुबह निकले, वैसे तो आठ वाले दिन निकले, पर चलें पूरा दिन रेस्ट मिल गया उसको हम छोड़ देते हैं। नौ वाले दिन निकले और अरफा आए, फिर अरफा से मुज़दलिफ़ा आए, फिर मुज़दलिफ़ा से सुबह सुबह दस वाले दिन वापस मिना पहुंचना है। मिना पहुंचकर भी रेस्ट नहीं करना, कुर्बानी की फिक्र करनी है। कुर्बानी के बाद जो है बाल काटने हैं, एहराम उतारना है और रमी करनी है, ये लाजमन करनी है। अब इसमें अगर आप थक गए हैं तो फिर तवाफ़ ज़ियारा के लिए आपके पास बाकी दिन भी मौजूद हैं। तो सही ज़रूरी नहीं कि लिंक की जाए। हाँ ये है कि चूंकि मिना से आना होता है तो फिर बंदा खुद ही सोचता है कि दो चक्कर जो मैं लगाऊं तो मैं एक ही चक्कर में तवाफ़ और सही करूँ ना, वो कॉमन विजडम की बात है। अच्छा, हम्म, आठ वाले दिन क्या रिजीम बनी भाई? सुबह उठे, एहराम पहना, हरम में आए, तवाफ़ कुदूम किया, और अच्छा है कि सही भी कर ले, नहीं करनी तो तवाफ़ ज़ियारा के साथ कर लें, आपकी मर्जी। अब आप वहां से सीधा निकलेंगे, मिना पहुंचेंगे। आपको मगरिब से पहले मिना पहुंचना है। अगर आप मगरिब से पहले मिना नहीं पहुंच पाए तो आपको दम देना पड़ेगा। ठीक हो गया, ओके। अब मिना में पहुंचकर क्या करना है? अल्लाह अल्लाह करना है बस, अल्लाह का नाम ले, अल्लाह का जिक्र करें, थोड़ा रेस्ट भी करें, मिना में रात गुजारें, सुबह उठकर फजर के फौरन बाद, फजर के बाद लंबे अज़कार करने नहीं बैठ जाना, ना ही बैठ जाना कि जी मैंने इशराक पढ़ के जाना है। वो आपका चलना भी इबादत है, जहां पर वक्त हो जाएगा वहां इशराक पढ़ लेना। वहां से आप उठकर चलेंगे फजर के फौरन बाद, कहाँ जाएंगे? अराफात। अरफात नहीं कहना, अराफात, मैदान अराफात। मैदान अराफात में पहुंचना है। ये कौन सा दिन है?
अच्छा।
डेट अब आपने बोल दी, बोला मत करें। नौ जुल हज का दिन है, जिल हज नहीं, जुल हज, नौ जुल हज का दिन है। नौ जुल हज को आप अरफा पहुंच गए तो हज का दिन फिर कौन सा है? अरफात का दिन, योम अरफा हज का दिन, ठीक है। तो अरफा के मैदान में पहुंच गए खैर से, वहां पहुंचकर क्या करना है, किस लिए आए हैं, मकसद आने का क्या है?
मैं हाजिर हूँ।
मकसद पहले हाथ उठाना है, जिसे मौका दूंगी वो बोलेगा। जी बताएं।
मैं हाजिर हूँ।
ये तो पढ़ना है ना, ये तो तलबिया है, ये तो हम उस वक्त से पढ़ना शुरू कर देते हैं जब हम एहराम बांधते हैं।
हज का खुतबा सुनना।
खुतबा हज सुनना, बारक अल्लाह फीक, खुतबा हज सुनना अरफा के मैदान में आने का असल मकसद खुतबा हज सुनना है। तो खुतबा हज सुनने की कोशिश करनी चाहिए। अब कैसे सुने, इतने ज्यादा लोग हैं, सब मस्जिद में तो नहीं आ सकते, फिर क्या करें, क्या करें बताएं? हैंड फ्रीज मिल रही होती हैं, हैंड फ्री लें, लगाएं, खुतबा हज बराह रास्त लाइव चल रहा होता है। बस ये कि थोड़ा लाइन में लगना पड़ता है, थोड़ी मुशक्कत करनी पड़ती है, तो करें, उसी के लिए तो आए हैं। तो लाइव खुतबा हज चल रहा होता है। अब लोग उस दौरान क्या करते हैं, नफल पढ़ने शुरू कर देते हैं, वो आवाज कोई नहीं आन रही। आप खुतबा हज सुनने आए हैं, खुतबा हज सुनना लाजम है, इल्ला ये कि कोई रास्ता ना हो आवाज आने की, तो वो अलहदा मसला है, लेकिन खुतबा हज सुनने की पूरी कोशिश करनी चाहिए। तो हैंड फ्री ले और खुतबा हज सुने आराम के साथ। उस वक्त की सबसे बड़ी इबादत खुतबा सुनना है। जब खुतबा खत्म हो जाए फिर आपके पास पूरा दिन है, आप करते रहे अपनी नफल इबादतें, ठीक है। ये बहुत बड़ी बेवकूफ़ी है और मैंने पाकिस्तानी लोगों को इस पे बहुत पक्का पाया है। वो जी उन्होंने वो अरफात के अपने वो वजीफे पकड़े होते हैं, सीरियसली। हम जहाँ गए वहां बड़ा अच्छा उन्होंने अरेंजमेंट किया हुआ था कि उन्होंने ना कनेक्ट कर दिया था स्पीकर्स के साथ हैंड फ्रीज को, तो वो स्पीकर में खुतबे की आवाज आ रही थी, हमें हैंड फ्रीज नहीं लगानी पड़ रही थी।
हम्म। हम्म।
वो गवर्नमेंट की तरफ से नहीं था अरेंजमेंट, वो लड़कों ने खुद ही मिल मिला कर कर लिया था, जजाक अल्लाह, उन्होंने कर लिया था, बड़ा अच्छा था, आराम से बैठकर। अब लोग क्या कर रहे हैं, बीच में कुछ खवातीन बैठकर कोई तस्बीह घुमा रही, कोई कुछ, वो एक तरफ कोने में बैठी हैं। तो मैंने उनसे कहा कि खुतबा के बाद आप कर लेती, खुतबे के बाद उनसे कहा, खुतबे में नहीं कहा, क्योंकि नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया जिसने खुतबे में किसी बोलने वाले को कहा चुप रहे तो उसने भी लग़व बात की, खुतबे में नहीं बोलना चाहिए।
तो एक तो खुतबे में खामोश कोई नहीं हुआ, बहुत कम खुतबा समझ आ सका। रीज़न ये नहीं थी कि समझ नहीं आ रहा था, रीज़न यही थी कि शोर बहुत था, ख़वातीन अपनी बातें कर रही हैं और कोई दुआएं मांग रही हैं, कोई एक दो कुरान पढ़ रही थी, और बहुत लंबे खेमे होते हैं तो उसकी वजह से बहुत लोग होते हैं, पचास साठ सत्तर लोग तो आराम से समा जाते हैं। तो इतने लोग जब उनमें से आधे लोग भी बोल रहे हों तो क्या समझ आएगा। तो क्लियर समझ नहीं आया खुतबा। और बाद में फिर जो मेरे करीब वाली कुछ खवातीन थी, मैंने उनसे कहा कि आप लोग तो खुतबे में बोलती ही रही, तो खुतबा उर्दू में ट्रांसलेट हो रहा था, ये नहीं कि वो अरबी में सुनवा रहे थे हमें। तो खातून ने मुझे बताया कि जी वो एक अमल है जो मगरिब ज़ोहर से पहले उन्होंने पढ़ना था अरफात के मैदान में, तो वो तो मैंने पढ़ना ही पढ़ना था। इनके सबके अपने अपने एक्सक्यूजेस थे, अपने अपने एक्सक्यूजेस थे। तो ये बहुत ही बेवकूफ़ी की बातें हैं कि चीज़ें टीच की जानी चाहिए, ख़ास तौर पर जब हज की तैयारी हो रही हो। खुतबा हज लाजम सुनना होता है, खुतबे के दौरान नहीं बोलते, किसी खुतबे के दौरान नहीं बोलते। खुतबा हज तो सबसे मुअज़्ज़िज़, सबसे मुअज़्ज़िज़, तो खुतबे के दौरान बिल्कुल नहीं बोलना, खुतबा बिल्कुल खामोश होकर सुनना है। और खुतबा ही सुनने के लिए हम अराफात के मैदान में आते हैं, ये असल मकसद है, ठीक है। तो खुतबा सुनने की ज़रूर कोशिश करें। अच्छा, खुतबे के बाद क्या करेंगे? खुतबा सुन लिया, कितनी देर का खुतबा होगा? पैंतालीस मिनट का, पचास मिनट का, उसके बाद फिर पंद्रह बीस मिनट की दुआ, लमसम पूरा तकरीबन डेढ़ घंटा लग जाता है। फारिग हो गए, अब उसके बाद क्या करेंगे? जी फत, आप बताइए
जी मैम, फिर ज़ोहर और असर की नमाज जो पढ़ते हैं उस वक्त।
क्या कहते हैं उसे?
अम, असर, सॉरी।
जब में नहीं नहीं, कसर तो अलग होती है। जब में बैनुस सलातैन, दो नमाजें मिलाना, जब में बैनुस सलातैन,
अच्छा। जी जी। जी, जब मैं बैन सलाते हैं।
जब में बैनुस सलातैन, जमा जमा ही उसके नीचे जेर लग जाती है, बैन दरमियान, अस्सलातैन दो नमाजें, जब में बैनुस सलातैन दो नमाजें मिलाना, बित्तकदीम अव्वल वक्त में, कदम से है, ठीक है।
जी। जी। जी ठीक। जी।
तो दो नमाजें मिलाकर पढ़ी जाती हैं, जोहर और असर, ठीक है।
जी। जी। जी।
अब जोहर और असर पढ़ ली, अब आप सुकून से बैठ जाएं क्योंकि वक्त अभी जोहर का है, असर का नहीं है। अब आपने क्या करना है? अराफात छोड़ना किस वक्त पर है? वक्त की कैद है छोड़ने के लिए कि नहीं है?
जी मैम।
है। किस वक्त छोड़ना है?
अ, मगरिब अ, जब अजान हो जाए तो उसके बाद।
नहीं, असर के वक्त के बाद।
असर का जब वक्त हो जाएगा, अजान नहीं होगी असर की, क्योंकि जोहर और असर इकट्ठी पढ़ी गई है। असर का वक्त हो जाने के बाद आप अरफा को छोड़ देंगे, ठीक है।
जी। हम्म।
जोहर से असर तक का वक्त आपके पास है। हाँ, ये जरूरी नहीं है कि असर का वक्त शुरू होते ही छोड़ दें, आप थोड़ा सा उसको डिले कर सकते हैं, लेकिन मगरिब का इंतजार नहीं करना। असर और मगरिब के दरमियान आपने अरफा का मैदान छोड़ देना है। अब आपके पास जोहर, अच्छा वहां पर जब आप जाते हैं ना तो खुतबा बड़ी अर्ली शुरू हो जाता है, दस बजे, तो आप जोहर असर पढ़कर भी फारिग होते हैं तो डेढ़ दो ही बजे होते हैं। और शदीद चूंकि वो इस्तवाई खित्ता है, वहां पर सूरज डायरेक्ट है, तो दिन दोपहर बहुत लंबी होती है, तो माशाअल्लाह वाह वाह आपके पास पाँच एक बजे तक टाइम होता है। तो ये दो तीन घंटे क्या करना है, दुआएं मांगे, इस्तिगफार करें। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा अरफा की बेहतरीन दुआ है ला इलाहा इल्लल्लाह वहदहु ला शरीका लहु लहुल मुल्क व लहुल हम्दु व हुवा अला कुल्ली शैइन कदीर। तो दुआएं मांगे, इस्तिगफार करें, अज़कार करें, कुरान पढ़ें, नफल पढ़ें, जो आपका दिल करता है, इबादत। सबसे ज्यादा जोर किस पर होना चाहिए? दुआओं पर, ठीक है। फिर जब असर का वक्त हो जाए तो उसके बाद आपने छोड़ देना है, ठीक है। मगरिब से पहले आप वहां से कूच कर जाएंगे। कहाँ जाना है?
मुज़दलिफा
दाल साइलेंट होता है, मुजल्फा, मुजल्फा चले जाएंगे। मुजल्फा का दूसरा नाम क्या है? अभी आपने पढ़ा है, फ़ैज़ा अफ़ज़तुम मिन अरफ़ातिन फ़ज़कुरुल्लाह इंदल
मशअर।
मशअरिल हराम।
मैं शेयर
मशअरिल हराम, हरम का शार, निशानी, मुजल्फा का नाम। वादी मुजल्फा को मशअर हराम भी कहते हैं। तो मुजल्फा की वादी में रात गुजारेंगे, आसमान के नीचे खुली जमीन पर रात गुजारेंगे, खैमा कुछ नहीं लगा सकते। आ, हमारे और आसमान के दरमियान कुछ नहीं होना चाहिए, चाहे बारिश हो।
मैम कुछ लोग खैमे भी लगा लेते हैं और उसके अंदर वो होते हैं, तो वो फिर गलत होता है?
क्या लगा लेते हैं?
खैमे मैम लगे होते।
नहीं नहीं, मुजल्फा में नहीं लगाएंगे, जो लगाता है गलती करता है।
जी।
मिना में लगाएं, अराफात में लगा लें,
जी।
मुजल्फा में नहीं। मुजल्फा आसमान के नीचे रात गुजारनी है और हमारे और आसमान के दरमियान कुछ नहीं होगा। हम बाकायदा अपने लिए कोई इंतजाम नहीं कर सकते, बस ये नीचे चादर चादर बिछा लें, बस दरी बिछा लें, चादर बिछा लें मैक्सिमम, लेकिन छत नहीं होगी।
हम्म।
यानी वैसे चादर आप ऊपर ले सकते हैं, लेनी पड़ती है जी, रात ठंडी हो जाती है, सहरा की रात है ना, जैसे जैसे रात गहरी होती है ठंड बढ़ती जाती है, लर्जा लगना शुरू हो जाती है, शरीर ठंड हो जाती है, चाहे आप जून में हज क्यों ना कर रहे हो। सहरा की रातों का यही कमाल है, सहरा के दिन जितना गर्म होगा सहरा की रात उतनी ठंडी होगी, रेत ठंडी हो जाती है, शरीर ठंडी हो जाती है। तो आप लेटे भी हैं रेत पर होते हैं, तो फिर ठंड तो लगती है। लिहाजा आप नीचे बिस्तर बिछा सकते हैं, ऊपर अकॉर्डिंग टू द सीजन चादर या कंबल या कंफर्टर कुछ ले सकते हैं, खैमा नहीं लगाएंगे, ठीक है, मना है। जो लगाते हैं वो गलती करते हैं। हाँ वैसे अपने लिए आप जैसे वो क्या होते हैं स्लीपिंग बैग वगैरह रख लिया, वो हरज नहीं, वो रख सकते हैं। रात गुजारनी है ना, उसके लिए आप अपना इंतजाम कर सकते हैं। क्या करेंगे मुज़दलिफा की रात में, बता दो।
इबादत करेंगे।
सारी रात? हाँ, जरूरत नहीं है सारी रात की, सो जाएं और कुछ रात में उठकर इबादत जरूर करें। तो मुनासिब सबसे यही है कि अव्वल रात सो जाएं, पिछली रात में उठे तहज्जुद पढ़ें, फिर फजर पढ़ें। फजर पढ़ के क्या करना है?
मिला के नहीं निकलना।
मना के लिए नहीं, मीना के लिए, मीना के लिए निकलना। मीना पहुंच गए, ये कौन सा दिन है?
ये है।
दस ज़ुल्हज।
ये दस जुल्हज है, तारीख दस जुल्हज है। कौन सा दिन है ये? दिन कौन सा है ये? कौन सा दिन है?
योम नहर।
तारीख तो दस जुल्हज है ना, दिन क्या है ये?
हज का दिन है। ओ ओ ईद ईद का दिन है, ईद।
हज तो नौ को हो गया, हज तो नौ को हो गया, ईद
ईद का।
ईद का दिन, ईद का दिन।
का दिन है, ईद का दिन है हमारे लिए, ईद का दिन, ठीक है।
योम नहर जी।
योमुन नहर, बिल्कुल सही, योमुन नहर कुर्बानियों का दिन है।
योम
टेक्निकली इसका नाम योमुन नहर है और फेस्टिवल के एतबार से ये हमारी ईद है, ईद उल ज़ुहा का दिन, अल्हम्दुलिल्लाह। तो फिर हम पहुंचकर योमुन नहर में क्या करेंगे? नहर करेंगे, कुर्बानी करेंगे, कुर्बानी का दिन है, कुर्बानी करेंगे। फिर कुर्बानी के बाद जी
हलक और बाल कटवाएंगे।
हलक करवाएंगे या कसर करेंगे। हलक करते कहते हैं पूरी टिंड करवाने को, कसर कहते हैं थोड़े बाल कटवाने को।
जी।
और फिर
और फिर एहराम खोलेंगे मैम।
एहराम खोलेंगे। अब अब क्या क्या फर्क पड़ा पहले पहले और बाद में क्या फर्क पड़ा?
फिर अ,
जी उम्मे हमजा आप बताएं।
जी मुझे इसका तो नहीं पता, लेकिन मैं ये पूछना चाह रही थी कि मुजदलफा से फिर कैंकरियां भी तो लेंगे ना शैतान को मारने के लिए, वहीं से लेंगे ना?
जी जी, एक मिनट।
मैं अभी आपके सवाल का जवाब देती हूँ मैं हमजा, इंशाल्लाह ये लोग देते हैं। अच्छा, अब आपका कौन सा अहम रुकन बाकी रह गया? मुज़दलिफ़ा का हुक्म रुकन पूरा हो गया, अराफात का पूरा हो गया, फर्ज रुकन थे ना, इनमें से कोई रह जाएगा तो हज नहीं होगा, तो कौन सा फर्ज रुकन रह गया? तवाफ़ ज़ियारा। कब करना है तो तवाफ़ ज़ियारा कब करना है?
ग्यारह।
ग्यारह बारह तेरह इनमें से कोई भी दिन आप दस ग्यारह
दस भी, दस को कैसे खारिज कर दिया? दस, ग्यारह, बारह, तेरह किसी भी दिन कर सकते हैं, आपकी मर्जी पर है, जिसमें आपको मयस्सर हो जाकर कर लें।
वो भी अच्छे आसान।
सही जुमला बोला आपने, ठीक है। और क्या करना है? अब मीना का कयाम है ना, तवाफ़ ज़ियारा कर लिया, अब क्या बाकी रह गया? कयाम मीना। कयाम मीना में क्या करना है? क्या करना है
नमाजें नमाजें और जिक्र अज़कार।
जी? नमाज, जिक्र अज़कार वो तो करना है बिल्कुल, और रमी करनी है।
रमी रमी जी
हाँ, रमी जो है ग्यारह और बारह के भी बाकी है, वो करनी है। अगर छोड़ देंगे तो फिर वही मामला है, दम देना पड़ेगा।
जी जी।
रमी करने के लिए कंकरियां कहाँ से लाएंगे जी?
तलफ़।
वो बिछा देते हैं बाकायदा लाकर मैदान में ना, तो आप वहां से कंकरियां चुनकर डाल लेते हैं। सिर्फ कंकरियां ही मारनी चाहिए, वहां जाकर बच्चों वाली हरकतें नहीं करनी चाहिए। कोई जूते मार रहा है तो कोई बोतलें मार रहा है, है ना, कोई कुछ बेवकूफाना हरकतें। सिर्फ सुन्नत पूरी करनी है। एक्चुअल वहां शैतान नहीं खड़ा, ये तो सिर्फ एक अलामत है। शैतान भी कहता होगा जाके कंकरियां मारन है। ब्रूटस यू टू
<laughs> मैम अ, कंकरी मार
मुस्तंसर हुसैन जी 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 आप कहिए।
जी कंकरी मारते हुए इतना प्यारा जुमला हम लोग कहते हैं बिस्मिल्लाह अल्लाह अकबर। और मैंने खुद सुना कि एक बंदा कह रहा था कंकरी मारते हुए गो नवाज गो।
इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन।
अस्तगफिरुल्लाह।
बस हम लोग ना एक्सट्रीमिस्ट हैं, किसी से मोहब्बत भी करते हैं तो एक्सट्रीमिज्म है, शख्सियत परस्ती है, किसी से नफरत करते हैं तो उसमें भी एक्सट्रीमिज्म है।
जी। जी।
तो ये इसकी वजह से नहीं, हज को तमाशा नहीं बनाया जाए।
जी। वही मुझे इतना अफसोस कि इतना प्यारा जुमला हम लोग बोलते हैं बिस्मिल्लाह अल्लाह अकबर, और दिल से वो ये बात निकल रही होती है उस वक्त, लेकिन वो बात सुन के तो बस बड़ा ही अफसोस हुआ कि इतने इस काम के लिए आप आए हैं इतनी दूर और अल्लाह सारे अरकान पूरे करने के बाद जब आप ये वाला काम करने लगे और आप इतनी गलत बात कर रहे हैं। हर एक को हर एक ने अपने माल का जवाब दे है वो तो वो जो भी करे आप तो ये ना करें लेकिन बड़ा अफसोस हुआ ये
नहीं, बिल्कुल आप वोट ना दें, आप डिमांड करें, आप निकाल रहे रैली निकालें, दिस इज योर राइट, लेकिन हज को तमाशा ना बनाएं।
जी। जी।
हज तमाशा नहीं है।
बिल्कुल।
हज तो एक ऐसा खूबसूरत इजहार बंदगी का तरीका है जिसकी कोई मिसल नहीं। क्योंकि आप हज को देखेंगे ना तो हज में किसी रुकन की कोई लॉजिक आपको नहीं मिलती, कहीं नहीं मिलती।
बेशक। जी।
क्यों काबे के गिर्द चक्कर काट रहे हैं, क्यों सफा और मरवा के दरमियान दौड़ रहे हैं?
जी।
हमें तो पानी नहीं चाहिए ना।
जी।
अम्मा हाजर तो दौड़ी थी पानी की तलाश में, हम क्यों चक्कर काट रहे हैं? क्यों भागे जा रहे हैं अरफा, अरफा से मुजल्फा, मुजल्फा से मिना, और मिना में बैठे हुए हैं क्यों? और जाकर पत्थर के सतूनों को हम कंकरियां मार रहे हैं क्यों? सिर्फ टोटल सबमिशन। हम वो कर रहे हैं जो हमारे रब ने करने के लिए कहा। हमने अपनी अक्ल एक तरफ कर दी, हम टोटली सबमिटेड लोग हैं, हंड्रेड परसेंट सबमिशन।
बिल्कुल।
तो हज इताअत का इजहार है और कुछ नहीं। तो उसमें अपनी मर्जियां तो डालनी ही नहीं चाहिए।
बेशक।
अफसोस की बात है, कितनी कंकरियां मारते हैं, कितने शैतान हैं, जुमरे कितने हैं?
तीन।
तीन। तो पर डे कितनी कंकरियां चाहिए होती हैं? इक्कीस।
पर डे सेवन इक्कीस।
इक्कीस।
एक को साथ ही
एक को सात मारते हैं ना, तो तीन तून है, तीन जुमरे हैं। तो इस तरह हमें डेली के लिए इक्कीस चाहिए होती है। तो इक्कीस को तीन से करें, सिक्सटी थ्री। तो तकरीबन सत्तर एक कंकरियां रखनी चाहिए कि अगर गुम हो जाए, कंकरियां ही होती है, गुम हो जाए या बाज़ औक़ात पहुंच ना पाए तो फिर दोबारा मारनी पड़ती है। थोड़ा फासला होता है, वैसे तो पहुंच जाती है लेकिन सम टाइम मिस भी हो जाता है। तो इस तरह के चांस के लिए फिर कुछ एक्स्ट्रा कंकरियां रखनी चाहिए। जी उम्मे हमजा।
जी उस्ताज़ा, मुझे आपसे एक क्वेश्चन करना था, मैं अभी कर लूँ कि बाद में?
जी जी प्लीज कर जी जी।
कंकरियों के हवाले से है। अच्छा, मैंने ये सुना है, पता नहीं ये बात सही है कि नहीं, कि जिन लोगों का हज कबूल हो जाता है ना, तो वहां से फिर फरिश्ते उनकी कंकरी उठा के ले जाते हैं, और जिनका कबूल नहीं होता तो वहीं पड़ी रहती हैं। अदरवाइज इतनी कंकरियां जमा हो जाएं कि फिर उनको तो दिन लग जाते हैं वहां से रिमूव करने के लिए। क्या ये बात सही है?
नहीं नहीं जी, बिल्कुल गलत बात है। कंकरियां बिल्कुल फरिश्ते नहीं उठाते, कंकरियां बुलडोजर उठाते हैं।
हाँ हाँ वहाँ जमा हो जाती हैं, फिर उन्हें बाद में उठाकर तो डलवा दिया जाता है मैदानों में।
जी
और जो आ, आपको मुजल्फा में भी मिलती है ना कंकरियां, हज से पहले वो बाकायदा मंगवाते हैं ट्रॉलर पर और फिर उनको वहां बिछा देते हैं।
जी जी वो तो सही है, काफी जो इल्म वाले लोग हैं उनको भी मैंने कहते हुए सुना है, बल्कि बताते हुए सुना है।
ठीक है, तो ये
मैं कंफर्म करना चाह रही थी कि ये बात सही है कि नहीं।
नहीं, ऐसी कोई बात नहीं।
नहीं सही। जी अच्छा जज़ाकल्लाह।
कबूलियत हज की सबसे बड़ी अलामत क्या है?
ये कि इंसान
इंसान में चेंज आ जाना,
चेंज आ जाए। जी जी
चेंज आ जाना। कबूलियत हज की सबसे बड़ी अलामत है इंसान में चेंज आ जाना। अगर चेंज आया तो इसका मतलब है अल्लाह ने बदल दिया, कबूल कर लिया, एक्सेप्ट कर लिया आपको,
जी अल्हम्दुलिल्लाह
यू आर इन नाउ। तो लिहाजा यही असल निशानियां हैं, बाकी लोगों की बनाई हुई बातें।
सही जज़ाकल्लाह।
व इयाक जी, अगर कोई हज पर जाए कुर्बानी ना कर सके तो क्या करे? कुर्बानी फर्ज है हज पर? फर्ज है जी, लाजम है, लाजम है, फर्ज है। तो अगर कोई ना कर सके तो फिर हज हो जाएगा? नहीं होगा ना कुर्बानी के बगैर, तो फिर क्या करे?
जिसकी वजह से वो किसी भी तरीके से रह जाए, किसी भी उसकी वजह से, तो दस रोजे रखे, तीन उसको ईद और दस ग्यारह बारह और बाद में आके सात रोजे रखे।
अच्छा, एक चीज पर गौर करो, ईद दस ग्यारह बारह, तो ये तो हो गए पांच रोजे, तीन पूरे कराओ,
नहीं, दस दस ग्यारह बारह
दस को तो ईद होती है,
बारह बारह तेरह।
ग्यारह बारह।
ग्यारह बारह तेरह अय्याम तशरीक को यौमुन नहर का रोजा नहीं होगा, यौमुल फित्र का रोजा नहीं होगा, यौमुन नहर का रोजा नहीं होगा, यकम शवाल और दस जुल्हज का रोजा नहीं होता, ग्यारह बारह तेरह जुल्हज का रोजा भी नहीं होता। <coughs> मुसलमान नहीं रखते, हुक्मन मना है। <coughs> हाजी गैर हाजी कोई नहीं रखेगा सिवाय उस हाजी के जो कुर्बानी पेश ना कर सका हो। वो ग्यारह बारह तेरह जुल्हज मिना में तीन रोजे रखेगा और फिर सात रोजे अपने घर पर आकर रखेगा, ये पूरे दस हो जाएंगे। ये रियायत सबके लिए है? नहीं, फिर किसके लिए है?
जो कुर्बानी ना कर सके, जो अदा ना कर सके।
नहीं, कुर्बानी ना कर सके, लेकिन हर वो बंदा जो कुर्बानी नहीं कर सकता वो इस रियायत को इस्तेमाल कर सकता है। जी फौजिया, जी आयशा।
जी ये गैर अरब के लिए है।
जी, ये उन लोगों के लिए है जो अरब के ना हो, क्योंकि अरब तो दोबारा आ सकते हैं ना, तो जो दूर से गया है, मैंने आपको मिसाल भी दी थी, जैसे कोई चाइना से गया है, अब आपको पता है चीनी हुकूमत हज के लिए कोई वो नहीं भेजती, सर्विसेज नहीं भेजती, कोई पैकेजेस नहीं देती। वैसे डायरेक्ट जो फ्लाइटें जाती हैं सऊदीया वगैरह वो जाती हैं, लेकिन वो ज़रूरी तो नहीं कि वो हज के साथ जा रही हूँ, और हज के तो अलहदा वो हिसाब होता है। तो ज़्यादातर चाइनीज़ जो हैं वो पाकिस्तान या इंडिया के थ्रू हज पर जाते हैं, और फिर वहां से अगर वो हज का वो करते हैं तो बहुत ज़्यादा महंगा पड़ता है, जिसे वो अफोर्ड नहीं कर सकते। इसी तरह और कई ऐसे ममालिक हैं जो हज सर्विसेज नहीं देते, तो फिर क्या किया जाए? वो बेचारे पूरी जिंदगी में मेहनत करके कोशिश करके एक बार हज के लिए गए, दोबारा जाने का मौका भी नहीं है। <clears throat> तो उनके लिए ये मौका है। और जो अरब के लोग हैं दोबारा आ सकते हैं, वो फिर चले जाएं, वो फिर अगले साल हज करें। ठीक है, अल्लाह ने कहा ये रियायत सिर्फ उनके लिए है जो अरब के रहने वाले ना हो, जिनका घर हरम के पास ना हो। अच्छा, मीना में कौन सी दुआ मांगने से अल्लाह ने मना किया है? मना किया, वमिन अन्नासि मन यकूलु रब्बना आतिना फिद दुनिया वमा लहू फिल आखिरति मिन खलाक। क्या कहा? मना किया ना,
दुनियावी दुनिया के लिए मांगना मैडम, दुनियावी चीजों।
सिर्फ दुनिया के लिए मांगना, सिर्फ दुनिया के लिए, कि मीना में जब बैठो तो खाली दुनिया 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 ना करते रहो, बल्कि क्या, रब्बना आतिना फिद दुनिया हसनतम व फिल आखिरति हसनतम व किना अज़ाबन्नार। एक मैं कोई कोट पढ़ रही थी कि किसी का था कि जी आपकी दुआ में आखिरत पहले और दुनिया बाद में होनी चाहिए, जरूरी नहीं। अल्लाह सुब्हाना व तआला ने खुद जो दुआ सिखाई उसमें भी आप देखें दुनिया पहले है, ठीक है, लेकिन असल बात क्या है, दुनिया की तलब एक गुना है और आखिरत की दो गुना। आतिना फिर दुनिया हसनता एक बार, और वफिल आखिरती हसनता वकीना अज़ाबन्नार, दो चीजें आ गई ना, हसना अता फरमा, जहन्नुम से बचा। तो आखिरत की फिक्र दो गुना है दुनिया से, तो आखिरत की फिक्र ज्यादा होनी चाहिए, बस ये बात, मकसद आखिरत का हुसूल होना चाहिए। ठीक है, ये दुआ किसने सिखाई है जी? रब्बना आतिना फिद दुनिया, ये किसने सिखाई है?
नबी सल्लल्लाहु नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने।
नहीं, कब सिखाई है?
आप कुरान में पढ़ रहे हैं, मासूरा दुआ
अल्लाह पाक
अल्लाह ने सिखाई।
है, कुरान की दुआ है। रब्बना आतिना फिद दुनिया हसनतम व फिल आखिरति हसनतम व किना अज़ाबन्नार। ये अल्लाह ने आपको बराह रास्त कुरान में सिखाई।
जी।
हर उम्मत को एक दुआ मिली है, ये हमारी दुआ है, इसे कसरत से पढ़ा करें, ये जामे है। आप कहते हैं रिज़्क की तंगी है, बीमार हैं, रिश्ता नहीं हो रहा बच्चे का या अपना नहीं हो रहा, ये इसमें सब कुछ है ना। जब दुनिया में हमने कहा हसना, तो हसना क्या है? हर अच्छाई। अच्छा, उसमें फिर अच्छे अमाल भी आ जाते हैं, क्योंकि अच्छे अमाल होंगे तो आखिरत का हसना मिलेगा ना। तो अच्छे अमाल, अच्छे अखलाक, हर चीज का हसना आ गया। और फिर आखिरत में जब हसना मांगा तो फिर उसका सब कुछ हसना आ गया, जामे। कब्र की, क्योंकि आखिरत कहाँ से शुरू होती है? कब्र से। खत्म कहाँ पर होती है? जन्नत के दखूल पर। तो कब्र से लेकर वक्त मौत से लेकर जन्नत के दखूल तक अल्लाह जी हर मामले में हसना चाहिए और हमें जहन्नुम में नहीं जाना। तो जामे दुआ कसरत से पढ़ा करें, कबूलियत के औकात में इसको पढ़ा करें। <clears throat> ऐसे लोगों को अल्लाह कहते हैं मैं उनका हिस्सा दूंगा। अच्छा जी, हज का मतलब कोई बताएगा? हज की रूट कोई बताएगा? बताएं।
हाँ हाँ जी जी सॉरी।
हाँ जीम जीम हज।
जी।
इससे आपने इसी रूट से एक और लफ्ज कौन सा पढ़ा है? हाजज तुम युहाजूना पढ़ा? क्या मतलब है हाजज तुम का भी यही मतलब है, हुज्जत करना, बहस करना। तो हज क्या है? वो तो हुज्जत करना ना।
अल्लाह से अल्लाह।
नहीं, हज है शदीद जोर लगाना, कोशिश करना, शदीद ताकत का इस्तेमाल करना। तो हज में जिस्मानी ताकत इस्तेमाल भी होती है और अपने नफ्स, अपने हालात, जो भी हमारी दुनिया की चीजें हैं, जैसे आप अपने बच्चे छोड़कर गई तो इसके लिए आपने अपने आप को आमादा किया ना, कोई आसान अमल नहीं है। तो हर इंसान एक रूटीन लाइफ में से निकलता है और जाता है, पैसा भी लगाता है, और उस पैसे दुनियावी एतबार से उस पैसे से कुछ नहीं मिलना है ना। और जहां जा रहे हैं वहां जाकर ये भी नहीं कि कोई एंजॉयमेंट है, वहां जाकर भी मुशक्कत है अल्लाह के फजल से। वो दीन की समझ रखने वाला इसकी कदर कर सकता है, दुनियावी नुक्ता नजर से इसमें कुछ भी नहीं है ना। तो पैसा भी लगाते हैं, उसके लिए भी नफ्स को आमादा करते हैं, घर को भी छोड़कर जाते हैं, आराम भी छोड़कर जाते हैं, नफ्स की भी मुखालिफत करते हैं, और वो सारे काम करते हैं जो हम अकलन कभी ना करें।
है ना? तो इस वजह से हमारे नफ्स और हमारे एक सेट माहौल के खिलाफ होता है जिहाद, कोशिश, ताकत का इस्तेमाल, इसीलिए इसे हज कहते हैं। अच्छा जी, हज तमत्तो क्या है? हज की किस्में कितनी है? चलो यूं बता दें जी।
हज किरान और हज
हज किरान, हज तमत्तो।
दो तमत्तु किरान।
हज किरान क्या है? इफ़्फ़त आप बता दें।
हम्म, हज किरान मैम अ, एहराम बांध के अ, पहले उम्रा करना और फिर अ, एहराम खोल देना और फिर हज के लिए दोबारा एहराम बांध।
नहीं।
तो फिर हज तमत्तो क्या है? जी नबीला आप बताएं।
हज तमत्तु है कि हम एहराम जब बांधते हैं तो हमारी नीयत हो कि हमने उम्रा करना है, तो उसके बाद हज का जब वक्त आएगा तो फिर हम हज के लिए दोबारा से कर सकते हैं, एहराम बांध सकते हैं।
हम्म,
पहले हम उम्रा कर लेंगे और एहराम खोल देंगे, फिर जब हज के दिन आएंगे तो फिर हम दोबारा से एहराम बांध के हज कर लेंगे। तो इसमें हमारा उम्रा भी हो जाएगा और हज भी हो जाएगा।
बिल्कुल सही हो गया, बिल्कुल सही हो गया, इसीलिए इसे हज तमत्तो कहते हैं, वो हज जिसमें नफा लिया गया।
और तमत्तु और किरान में हम सिर्फ हज की नियत करते हैं।
तो हज किरान क्या है?
हज किरान जिसमें हम अ, सिर्फ हज की नियत से अ, बांधते हैं और हम उस वक्त तक नहीं खोल सकते एहराम जब तक हमारा हज नहीं हो जाएगा।
हम्म, बिल्कुल सही, बारकल्लाह।
हम उम्रा भी नहीं कर सकते फिर उस वक्त तक।
हाँ, वो हज का एहराम होता है, उसमें सिर्फ हज कर सकते हैं, और जब तक हज नहीं हो जाता हम एहराम नहीं खोल सकते, इसे हज किरान कहते हैं।
जी।
और हज तमत्तो, तमत्तो का लफ्जी मतलब ही है फायदा उठाना। तो हज का एहराम बांधा, उम्रे का फायदा उठाया। तो नियत ये होती है कि हम उम्रा करेंगे, मक्का जाएंगे, उम्रा करेंगे, एहराम खोल देंगे, और एहराम खोल कर आराम से रहेंगे, हज के दिन नया एहराम बांधेंगे।
हम्म,
ठीक है, बहुत अच्छे।
जी।
नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हज किरान किया था या हज तमत्तो?
हज तमत्तु किया था।
हज तमत्तो किया था। कितने हज किए हैं नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने?
एक।
एक किया है। किस साल किया? जी उम्मे हमजा, अलीजा बेटे अपना माइक बंद रखें। जी उम्मे हमजा,
जी दस जिल
दस हिजरी। जी जी बिल्कुल, दस हिजरी, दस हिजरी को किया, एक
दस हिजरी को दस हिजरी जी जी दस हिजरी को।
हिजरत के बाद किया जी।
ही हज किया। जी नबीला,
एक ही हज किया था हिजरत के बाद।
हिजरत के बाद ही किया था, सही कह रही हैं आप, लेकिन दस हिजरी को किया था। आपकी जिंदगी में कितने हज हुए हैं? नबी वसल्लम की जिंदगी में मुसलमान कितने साल हज पे गए? क्योंकि मक्का वालों ने तो मुसलमानों की मक्का में एंट्री बैन कर दी थी। जी उम्मे हमजा,
मैम तीन साल।
जी तीन साल। आठ जुलहज, नौ जुलहज, दस जुलहज। तो दस जुलहज में आपने हज मुबारक फरमाया, जिसे हज्जतुल विदा भी कहते हैं। ठीक हो गया। अगर औरत को हैज आ जाए तो क्या करें? जी।
सिर्फ तवाफ़ ज़ियारा नहीं कर सकती, बाकी हज के पास सारे काम पूरे कर
जी उम्मे हमजा। अच्छा बिल्कुल सही आपने कहा, सिर्फ तवाफ़ ज़ियारा नहीं करेंगी, बाकी सारे अरकान पूरे करेंगी और बाद में फिर तवाफ़ ज़ियारा करेंगी कि माफ़ है? जी लाजिम।
लाजिम
जिस वक्त पाक हो जाएंगी फिर जाके तवाफ़ ज़ियारा करेंगी। और जब हालत हज में औरत जो है उसको हैज़ है तो वो मस्जिद हरम में जा सकती है? अलाउड है? जी
जी बिल्कुल।
जी।
जा सकती। अच्छा, और बाकी भी सारे अपने काम कर सकती है। अच्छा जी, जब आपने आम, इस तरह तवाफ़ ज़ियारा के लिए एहराम वगैरह बांधना हो तो फिर कहाँ से बांधेंगे? मीकात से बांधेंगे कि नहीं?
नहीं, जरूरी नहीं। जब पहले मिकात से बांध लिया हुआ,
बिल्कुल जरूरी नहीं। बिल्कुल पूरी बात करें, सही कह रही हैं आप।
पहले एहराम जब मिकात से हमने बांध लिया हुआ है तो उसके बाद अगर दोबारा बांधेंगे, अ, मतलब है इसके बाद अगर सफा- साफ होने के बाद बांधेंगे तो फिर वो हमें मिकात जाने की जरूरत नहीं, हम अपनी रिहाइश गाह से भी बांध सकते हैं।
हम्म। बिल्कुल सही है। जब एक बार एहराम बांधकर आप मीकात में आ गए और आपने मीकात बगैर एहराम की उबूर नहीं की है तो आप मीकात के अंदर जहां ठहरे हुए हैं वहीं से आप एहराम बांध सकते हैं। कोई जरूरत नहीं है कि मीकात पर जाकर एहराम बांधा जाए। ठीक है। <clears throat> अच्छा जी, कुछ पूछना चाहती हैं? मकाम इब्राहिम क्या है? जी
मकाम इब्राहिम वो है कि जहाँ पे हज़रत इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने खड़े होकर काबा की बुनियाद
हाँ जी, मकाम इब्राहिम एक ऐसा मकाम है जहां पर इब्राहिम अलैहिस्सलाम के पैरों के निशान हैं और वो आप ही के पैरों के निशान है क्योंकि अल्लाह ने खुद गवाही दी। तो इब्राहिम अलैहिस्सलाम के पैरों के निशान मकाम इब्राहिम है। क्या करना चाहिए वहां पर? जी
दो नफल
कब?
दो नवाफिल।
तवाफ के बाद
उम्रा के बाद या तवाफ के बाद?
जैसे कि तवाफ के तवाफ के बाद हम्म,
तवाफ के बाद भी और उम्रा के बाद भी दो रकत नफल जो पढ़े जाते हैं वो वहां पढ़ने चाहिए। और अगर जगह ना मिले तो, क्योंकि जाहिर है सारी दुनिया तो मकाम इब्राहिम पर नहीं पढ़ सकती, फिर क्या करें?
जी। जहाँ पे आपको
धक्कम पेल करें, जहां पूरे हरम में जगह मिल जाए वहां पढ़ लें।
जहाँ जगह क्योंकि नीयत सिर्फ।
होनी चाहिए कि हम किस नीयत से
जी। हिजरे अस्वद का बोसा ना मिले तो क्या करें? घुस जाएं भीड़ के अंदर, बहुत गुनाह होगा, बहुत गुनाह होगा।
बिल्कुल
क्या करें? इस्तिलाम, क्योंकि अक्सरियत तो इस्तिलाम ही करेगी, अगर नसीब में होगा तो अल्लाह मौका दिला देंगे।
इस तरह। हम्म,
ठीक है। अभी जैसे मुझे नुसरत आपा बता रही थी कि पिछली दफा तो बिल्कुल मौका नहीं मिला, इस दफा वो कहती हैं बहुत टाइम होता था तो मैं मुताफ में ही बैठी रहती थी।
हम्म,
तो देखिए अल्लाह ने मौका दे दिया, नसीब में था ना, दे दिया। तकरीबन हर एक मौजू पर बात हो गई है। अगर कोई बात आपके, अगर अच्छा जी, अगर किसी को दौरान एहराम सर मुंडवाना पड़ जाए तो फिर बाद में क्या करेगा?
यही तो है।
बीमारी वगैरह किसी वजह से हालत एहराम में सर मुंडवाना पड़ जाए तो क्या करेगा फिर बाद में? फिदिया देगा ना। हम्म, क्या फिदिया है? रोजे रखना या या कुर्बानी देना या सदका करना।
क्या करना
तो हस्बे हैसियत उलमा से मशवरा करके कर सकते हैं। ठीक है। अब आपका कोई सवाल है तो आप मुझसे पूछें। क्लियर हुआ? पहले ये बताएं, हाथ उठाकर बताना है किस किस को हज के अहकामात क्लियर हुए हैं। अच्छा, ऑनलाइन किसी को भी नहीं हुए? नहीं हुए तो आप ना उठाएं हाथ।
मुझे हैंड रेज करना नहीं आ रहा था इसीलिए लेट हो गया।
<laughs> कोई बात नहीं।
मेरा भी ऐसा ही था, मैं ढूंढ रही थी।
<laughs> अच्छा जी, अल्हम्दुलिल्लाह। अब आपकी इस सच्चाई का सबूत इस तरह मिलेगा कि आपका रिटन टेस्ट होगा Ahkam-e-Hajj का ना, एक खसूसी टेस्ट होगा, <clears throat> उससे मुझे फिर पता चलेगा कि आपको कितना क्लियर हुआ है इंशाअल्लाह। कोई आपका सवाल है तो पूछें, या आप कुछ कहना चाहें तो कहें।
मैम मेरा एक क्वेश्चन है। जी। जी मैम, मेरा क्वेश्चन है कि जब हम लोग आठ ज़ुल्हज को हमने जाना होता है मीना, लेकिन ग्रुप्स के साथ जब जाते हैं तो वो लोग आधी रात को ही डेढ़ दो बजे वो कहते हैं कि एहराम बांध ले, तैयार हो जाएं, और वो हमें मीना में पहुंचा देते हैं, तो क्या ऐसा सही है?
हम्म हम्म सही है, कोई हरज नहीं है, कोई हरज नहीं।
जी।
वो असल में ऐसा इसलिए करते हैं, बाद में फिर बसें फंस जाती हैं।
हाँ जी।
हाँ, तो जिन्होंने पैदल जाना है तो वो तो फिर अपनी मर्जी कर सकते हैं, जिन्होंने ग्रुप्स ही के साथ जाना है और बसों में ही ट्रैवल करना है फिर उन्हें इसको फॉलो करना चाहिए, इसमें कोई हरज नहीं। <clears throat> जी, और कोई बात?
अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाह।
वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू।
जी मैंने ये कहना था, वो आप रिटन टेस्ट का कह रही हैं ना, तो आपने अपने नोट्स का भी कहा था कि आप शेयर करेंगी, तो अम, वो अगर आप जी तो उसके बाद फिर इंशाल्लाह वो दे देंगे ताकि जरा और अगर कोई कमी मेरा रह गई तो वहां से फिर हम क्लियर कर लेंगे।
मैंने कहा था वीकेंड पे करूंगी। हाँ। मैं ज़रूर इंशाअल्लाह।
सूरत बकरा की आयत 196 से 203 तक जो है वो सारे हज के काम है ना, तो
जी
जी।
हम इन्हीं आयात की जो है वो कर लेंगे सब तफसीर जो आपने लिखवाई है सब, तो इसी में से टेस्ट हो जाएगा।
जी जी इसी को आप प्रिपेयर करेंगे, इसी में से टेस्ट होगा। कुछ छोटी छोटी चीजें इसमें नहीं है, लाइक अयाम तशरीक का नाम नहीं है, ठीक है ना, अयाम तशरीक किसको कहते हैं, ये छोटी छोटी चीजें नहीं है, लेकिन बेसिकली सारी इसी की तशरीह के अंदर के सवाल आते हैं।
196 से 203। हम्म।
जब मैं पहुँचते हैं मस्जिद मदीना उसके बारे में ये यानी कि ये कहा जाता है कि ये साल में एक मरतबा ही खुलती है, और उसके बारे में ये कि ये आधी जो मस्जिद है यहाँ पे अगर आपने खुतबा सुना तो आपका हज हो जाएगा, अगर आपने इसकी बैक साइड पे सुना तो आपका हज नहीं होगा।
जी।
क्या ये सही है कि गलत है?
साल में एक बार नहीं खुलती, ये तो गलत फहमी है। जो इंतजामिया वगैरह के लोग हैं वो तो होते ही हैं वहां पर मस्जिद, वो इसी के हाथ नहीं।
नहीं, हाजियों के लिए कहा जाता है कि ये आम लोगों के लिए।
अगर आप वैसे विजिट करने जाएंगे, यानी कि आप उम्रे पर गए, आप विजिट करने चले गए, तो आपको कोई पाबंदी नहीं है जाने पर।
हम्म,
वो अलग होता है, हम लोग कभी जाते ही नहीं। मेरा अपना ये फ्यूचर प्लान है कि अगर उस अल्लाह ने तौफीक दी और मैं कभी उम्रे पर गई तो मैं फिर सारा जो हज का एरिया है ना वो खाली हालत में विजिट करके आऊंगी कि समझ तो आए।
हम्म,
उस वक्त तो इंसानों का समंदर होता है, तो आपको कुछ प्रॉपर समझ नहीं आता, तो डायरेक्शन समझ आए, चीजें समझ आए।
हम्म,
जो मस्जिद निमरा है असल में वो पूरी अराफात में नहीं है, ये प्रॉब्लम है। तो उन्होंने ना ग्रीन लाइट्स लगा दी हुई है, वो आधी जो है वो उसकी हदूद में आ जाती है मीना की, ठीक है, उसका जो बैक साइड है वो मीना की तरफ लगता है, और आधी जो है तकरीबन सवा दो गुना जो है वो अराफा में है। तो वो फिर उन्होंने ना ग्रीन लाइटें लगाकर हदबंदी कर दी हुई है, मगर हमारे लोग मानते नहीं है। यानी मैंने खुद लोगों को देखा है कि ग्रीन लाइट्स लगी हुई हैं तो वो ग्रीन लाइट्स के इधर बैठे हैं, यानी कि वो अराफात से बाहर बैठे हैं, कहो तो सुनते ही नहीं। आपका अराफात की हद के अंदर होना जरूरी है।
हम्म।
तो ये जो मस्जिद है इसका आधा हिस्सा अराफात में है, आधा अराफात में नहीं है, तो उस हिस्से में होना जरूरी है जो अराफात में है। पता कैसे लगेगा? उन्होंने ग्रीन ट्यूबलाइट्स लगाकर, जैसे सही सफा मरवा की हद बताई हुई है ना, उसी तरह बड़ी ग्रीन ट्यूबलाइट्स लगाकर उन्होंने अराफा की हद भी बना बताई हुई है। तो उसको देखें और उससे आगे मत जाएं। तो लोग मस्जिद, तो मैंने कहा ना मस्जिद है, मस्जिद के बाहर लोग जिद करके बैठे रहते हैं, यानी कि हम मस्जिद में नहीं पहुंच सके थे, हम जब तक हम पहुंचे मस्जिद भर गई हुई थी खैर से, तो हम मस्जिद में नहीं पहुंच पाए, लेकिन आ, हम मस्जिद के बिल्कुल करीब ही हम बैठ गए, हमने जगह बना ली। तो लोग जो हैं वो जो बाउंड्री थी ग्रीन ट्यूबलाइट्स की, उसके उसको क्रॉस करके बैठे हुए थे। क्यों जी? ऐथे छां ही, भाई छां लेने थोड़ी आए हैं, हज करने आए हैं। तो वहाँ जेन्युइनली छाँव थी, वो असल में मस्जिद का कॉर्नर बन रहा था ना, तो उसका शेड था। लेकिन बात ये है फहम नहीं, इस वजह से वहां पर हज आधे में हो सकता है, आधे में नहीं। अगर आप अरफात क्रॉस कर गए तो आपका हज नहीं होगा, अरफात में होना जरूरी है। हम्म बस बहुत दिलचस्प दिलचस्प बातें हैं। एक तो यही बात कि जी वो आ, लोगों ने अजीब अजीब बता बना रखी हैं बातें कि आधी मस्जिद नहीं, मस्जिद के वजह सिर्फ हदूद है। एक और बड़ी दिलचस्प बात बचपन में मैं सुना सुना सुनी हुई है मैंने कि असर के बाद अरफात को खाली करना कर देना चाहिए, फिर जिन हज करने आते हैं। तो जी जिन भी जो हज करने आएंगे उन्हें उसी टाइम में करना पड़ेगा जो हज के टाइम है। जिन भी उस वक्त अरफात छोड़ के चले जाते हैं बिना, क्योंकि जिन्नों के लिए भी हज की भी वही है जो मेरे आपके लिए। तो ये सब गलत फहमियां हैं। हाँ ये है कि देखिए लाखों लोग हैं, फिर यका यक खाली हो जाएगा तो सन्नाटा महसूस होगा। मैंने पर्सनली इस चीज को एक्सपीरियंस किया। हमारी सबसे आखिरी फ्लाइट थी हज के लिए, तो जी जब हज के बाद सब लोग चले गए, हमने मदीना भी आखिर में जाना था, तो हम निकले, शाबतुल जिन में हमारी रिहाइश थी और हमने का, मकान काबा आना होता था, तो हम शाबतुल जिन से उतरे तो ऐसे था कि यानी कि भरा हुआ था, तो हम उतरे तो सब हू का आलम, तो एकदम ऐसे दिल को हुआ कि ये क्या हो गया। तो मेरे मियाँ कहने लगे कि, कि मैं खाली हो गया। मैं कहा हाँ मैं भी यही सोच रही थी। तो वो असल में कोई जिन चुड़ैलें नहीं होती, लाखों अफराद एकदम से चले गए तो पीछे एक सन्नाटा छोड़ गए, और फिर धूप भी कड़कती हुई होती है, तो वो एक अजीब सी दिल पर खौफ की कैफियत आती है, और कुछ नहीं। कोई और सवाल, कोई और बात? चलिए फिर आज की बात खत्म करते हैं, कल इंशाल्लाह आगे बढ़ेंगे। बहुत ही अहम मौजू है जो कल शुरू हो रहा है, इसके बाद इसकी प्रैक्टिस हो जाए फिर रोज़ों की भी अभी हमने करनी है। Ahkam-e-Shriat मसाइल। सुब्हानक अल्लाहुम्मा व बिहम्दिका व नशहदु अल्ला इलाहा इल्ला अंत व नस्तगफिरुका व नतूबु इलैक। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।